मैं सिर्फ अजैस कुमार असिस्टेट प्रोफेसर सिमेज ग्रोप इंस्टिचेशन आज के क्लास में एक डिबीमस का टॉपिक डिसकस करने जा रहे हैं आप लोगों को थ्री भीव ऑफ डेटा थ्री भीव ऑफ डेटा इन डेटा बेस इस डीबीव ऑफ डेटा इन डेटा वेज़ डेटा वेज में डेटा का थ्री भीव होता है सबसे जो लोगेस्ट लेवल का ब्यूँ अब भी में टैट इस और रशे कार्ण और इसपेसिफाइक करता है की हाउ डियकली स्टोडीन डेटाबेस डेटाबेस में डेटा आपका फिजीकली नीकाइस फोड़्द होता है वह स्पेसिफाइक कता हैं इंटर्नल अलेबल प्युव के अग्दिस्नेबस लेबल लेबल वन ली one schema a schema defined defined per database or database called physical schema schema क्यों होता है overall structure of database is तो इंटर्नल लेबल पे एक डेटाबेस का एक ही एस्कीमा बनता है और उसको हम लोग बोलते हैं फीजिकल अस्कीमा और अस्कीमा कौन बनाता है हम इस लेबल पे अस्कीमा इच विजाइंड वाइड डीबीए किसके द्वाराज किनों बनाया जाता है डीबीए के द्वारा इसके बाद का जो भी होता है लाटिज कॉर्ट कॉंसेप्च्वल भीव इन द्वाराज के द्वाराज कि रिकोर्ड का किस तरीके से रिपर्जेंटेशन किया गया है प्लस और डेटा वेस का किस डेटा बेस के साथ रिलेसन सिफ है यह बताता है कॉंसेप्च्वल भीव Conceptual view पेवी, at this level, only one schema defined per database and schema is defined by DBA, database administrator यहाँ भी बनाता है conceptual level पे, and conceptual level के बाद का जो भी होता है, सबसे highest level का जो abstraction होता है database का, उसको बोलते हैं हम लोग external level view, क्या बोलते हैं? external level view, external level view, actual पे जो user, end user जो database से interact करते हैं, वो किस level पे, external level पे, at this level, at this level, at this level, more than one schema schema, defined, per database, per database, called, sub-aschema, means external level को user view भी बोलते हैं, actual में user जो interact होता है, वो किसे होता है, external level से, and external level पे, एक database का more than one schema defined होता है, और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सब-aschema, तो यह था three view of data in database, या इसी topic को बोलते हैं हम लोग three level abstraction, actual में database कैसे physically stored होता है, record कैसे stored होता है database में, एक कापी complex task है, तो इस complexity को user से क्या करके रखा जाता है, hide करके रखा जाता है, हम लोग only interact करता है किसे, external level पे, और बताए internal और conceptual level पे कौन करता है, DBA, database administrator, thank you.